नमस्कार दोस्तों, फिर से हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस video में बात करने वाला हूँ किस तरह से कोई भी ट्रैक पे आप कोई भी प्रचार हो, गानों को और प्रचार को बना सकते हैं बड़े ही आसान से। जिस तरह से स्टूडियो में बनता है दोस्तों, उस तरह से मोबाइल में मैं क्रिएट करके आपको बताऊंगा किस तरह से मिक्सिंग करना, किस तरह से वोकल को रिकॉर्ड करना, किस तरह से इफेक्ट वगैरह लगाना है। तो video में लास्ट तक ध्यान से बने रहिएगा। मेरा नाम है bhupendra, आप देख रहे हैं gyandeep technical। दोस्तों, ये जानने के लिए और सीखने के लिए हमारे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किए हैं तो लाल कलर के नीचे बटन दिखे दोस्तों, उसको दबा के चैनल को Subscribe कर लें ताकि जो भी हमारे चैनल पर video अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास चला जाए। तो video को कर दीजिए लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर जिस भी भाई को प्रचार कैसेट बनवाना हो तो video के नीचे आप कमेंट करेंगे, मैं प्रचार कैसेट आपको बना के प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए दोस्तों, किस तरह से कोई भी ट्रैक पे कोई भी song को क्रिएट हम कर सकते हैं, किस तरह से इफेक्ट लगा सकते हैं स्टूडियो क्वालिटी की तरह। तो video में एंड तक बने रहिएगा और video को लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए video को स्टार्ट करते हैं। कौन सा एप्लीकेशन है, कौन से डाउनलोड करना है, क्या क्या पूरा चीज़ इस video में मैं प्रोसेसिंग बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए आप अपना मोबाइल स्क्रीन की ओर सबसे पहले अपना प्ले स्टोर को ओपन कर लेंगे। यहाँ दोस्तों प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद जो है आपको एक जो एडिटिंग मैं करता हूँ वो एन ट्रैक फाइल से एडिटिंग करना है। एन ट्रैक एक ट्राई है, एन ट्रैक एक स्टूडियो। तो एन ट्रैक डी ए डब्ल्यू आप सर्च करेंगे, वहाँ पे आ जाएगा प्ले स्टोर पे। वहाँ से सारा चीज़ मैं इफेक्ट किस तरह से लगाना है। तो चलिए तो दोस्तों, कोई भी जैसे आप प्रचार बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले अपना प्रचार को लिख लेंगे। जिस तरह से गाना को लिखना है उस तरह से प्रचार को लिख लेंगे। क्या क्या बोलना है, क्या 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 करना है, तो सारा चीज़ लिख लेंगे। जिस तरह से मैंने लिखा हूँ यहाँ पे, आप यहाँ पे कॉपी में जिस तरह से आप देखते होंगे इस तरह से मैंने यहाँ पे प्रचार को लिख लिया है। इसमें प्रचार भी आप बना सकते हैं और गाना भी बना सकते हैं। को, कोई भी ट्रैक हो या हिंदी हो या भोजपुरी हो, कोई भी song या ट्रैक हो, वो ट्रैक के साथ गाना आप गा सकते हैं। स्टूडियो क्वालिटी में ऑटो ट्यून के साथ, पूरा रिवर्ब के साथ, उसमें कंप्रेसर लगा के जिस तरह से स्टूडियो में बनता है दोस्तों गाना song, उसी तरह से इसमें बना के मैं दिखाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मोबाइल स्क्रीन की ओर।
तो दोस्तों सबसे पहले पहले अपना प्रचार कैसेट बनाने के लिए या तो किसी भी song को यानी कि इसमें क्रिएट करने के लिए स्टूडियो क्वालिटी में, तो सबसे पहले जो अपना ऐप्स को ओपन कर लेंगे। और ऐप्स को ओपन करने के बाद जो है दोस्तों इस तरह से आपका इफेक्ट यहाँ पे जो है आपको सुनाई देता होगा किस तरह से hello hello check hello hello. तो सबसे पहले इस ऐप्स को ओपन करने के बाद इस तरह से इसका आइकन आ जाएगा दोस्तों। ये हमारे पास पेड वर्जन एप्लीकेशन है जो कि ये फ्री भी है, लेकिन उसमें जो है दोस्तों उतना इफेक्ट वगैरह नहीं लगता, इसलिए ये मेरा एप्लीकेशन पेड वर्जन है। अगर आपको ये पेड वर्जन एप्लीकेशन चाहिए तो video के नीचे आप कमेंट करेंगे, मैं आपको दे दूंगा। तो चलिए सबसे पहले कोई भी ऐप्स या तो कोई भी song इसमें जो है कोई भी song क्रिएट करने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इस ऐप्स को ओपन करने के बाद जो इस तरह से इसका आइकन आ जाएगा। यहाँ पे जो सबसे पहले अपना यहाँ पे किसी भी song को इस तरह से लेने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने song को लेके रखा हूँ। यहाँ पे आपको जो आइकन दिखता होगा यहाँ पे इसको इस तरह से क्लिक कर देना है। इस तरह क्लिक करने के बाद सबसे पहले जो अपना ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद कोई भी ट्रैक जैसे आपने डाउनलोड करके रखे होंगे या तो डाउनलोड किए होंगे तो यहाँ से अपना मेमोरी कार्ड से यहाँ से फाइल से ले लेना है। ऑडियो फाइल से क्लिक करने के बाद तो यहाँ पे आ जाइएगा। जिस तरह से यहाँ पे एक कराओके ट्रैक है, यहाँ पे जो आपको दिखता होगा, इस गाना को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद ये गाना मेरा रेडी हो चुका है। अब इस गाना का बीपीएम और जो की यानी सेलेक्ट स्केल क्या है तो यहाँ की वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। की वाले ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक कर देंगे इस तरह से आ जाएगा। तो ये हमारा यहाँ पे आप देख रहे हैं मेरा स्केल है बी माइनर यानी कि मेजर, बी मेजर यहाँ पे जो है मेरा ये गाना का स्केल है। तो इसी पे हमारा जो है सारा चीज़ इफेक्ट वगैरह बनेगा। तो इसमें इसको ले लेना है। यहाँ पे आपको ज़रा सा चला चला के और ज़रा सा गुनगुना के मैं आपको बताने के लिए एग्जांपल के लिए मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि पूरा अगर बता देंगे दोस्तों YouTube की तरफ से कॉपीराइट मार देगा वीडियो में। तो चलिए मैं आपको बताने के लिए सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप आप ध्यान से देखेंगे। वीडियो लंबा हो जाएगा लेकिन वीडियो को ध्यान से एंड तक देखते रहिएगा, तभी यानी कि जो आप एक सिंगर है या तो सिंगर बनना चाहते हैं या तो अपने वोकल वोकल को जो है दोस्तों रिकॉर्ड करना चाहते हैं या तो किसी भी चीज़ का प्रचार कैसेट बनना चाहते हैं, तो इससे आप बहुत ही स्टूडियो क्वालिटी स्टूडियो की तरह बेस्ट एकदम आप जो है इसमें M P three song create कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे की ले लेना है फर्स्ट में, और जो जो मैं आपको बता रहा हूँ वही सब आपको इफेक्ट को लगाना है। तो दूसरा नंबर की अपना सेलेक्ट कर लेना है, क्या ये ऑटो ले लेगा बी माइनर यानी बी मेजर, जो भी आपका यानी कि ट्रैक का स्केल होगा यहाँ पे सिलेक्ट कर लेगा। सिलेक्ट करने के बाद जो है इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको हार्ड ट्यून में ऑप्शन इस तरह से रहना देना है और इसको नब्बे पीस जो है इसका यहाँ पे आपको जो दिखता होगा इसको सेलेक्ट कर देना है। यहाँ से आने के बाद ये जितने भी है यहाँ पे आप देख लेंगे। और मिक्स यहाँ जो आपको दिखता होगा मिक्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करके दोस्तों इस तरह से मिक्सिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। मिक्सिंग वाले ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक कर देंगे इस तरह से, तो इसका यहाँ पे आप देख लीजिए जितना भी बड़ा इसको रखना चाहते हैं ये वोकल का होगा। और यहाँ पे बैक ट्रैक यानी जो भी ट्रैक आप लगाए हैं इसका इतना minus eight point five D B इसको रखना है। तो बाकी इतना वोकल का हो गया फोर पॉइंट फाइव डी बी। और ये बैक बैंकिंग यानी जो ट्रैक आप इसमें क्रिएट किए हैं ट्रैक को लगाए हैं, जिस ट्रैक पे आप यानी वोकल को रिकॉर्ड करना चाहते हैं इसको minus eight point five D B इसको रखना है। तो इसको आप बढ़ा भी घटा सकते हैं, इस तरह से आप दिखाई देता होगा, इस तरह से बढ़ा घटा भी सकते हैं। तो यहाँ पे आने के बाद सब अब जो है हमारा चौथा इफेक्ट होगा इक्यू रिवर पे इसको सेलेक्ट कर देना है। यहाँ पे आपको दिखता होगा यहाँ पे कंप्रेसर इसको बेसिड यानी कि इसमें कोई कंप्रेसर नहीं लगा है, तो इससे हम क्रिएट करके इसको गाना इसमें पहले रिकॉर्ड हम वोकल को कर लेंगे। बाकी जितना ही जो इफेक्ट होगा दोस्तों यहाँ पे कंप्रेसर इक्वलाइजर रिवर्ब इसको हम ट्रैक से क्रिएट करेंगे। तो ये दोनों को हमको नहीं लगाना है। तो पहले सबसे पहले हमको इसमें सेटिंग करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ जो है आपको रिवर्ब को सेलेक्ट कर लेना ताकि ये गूंज यहाँ पे सिलेक्ट हो और यहाँ पे आने के बाद वोकल मॉनिटर पे इसको क्लिक कर देना है। जैसे ही मॉनिटर पे क्लिक करेंगे, जो भी आपके पास माइक होगा या तो हेडफोन लगा हुआ ही, यानी कि आवाज़ यहाँ पे आपको सुनाई देगा। तो देखिए मैं यहाँ पे hello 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 check hello hello, तो इस तरह से यहाँ पे आ गया है। अब क्या करना पड़ेगा, इसमें ऑटो ट्यून जो पिच है ये सेलेक्ट करने के लिए इसको इफेक्ट पे ही यहाँ पे नब्बे पॉइंट इसको रखना है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने ट्रैक को ले लिया हूँ। ट्रैक को लेने के बाद जो है अब इसको यहाँ पे प्ले करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस वाले आइकन पे आपको क्लिक करना है तो ये ट्रैक चालू हो जाएगा। तो देखिए, तो इस तरह से आ जाएगा। तो चलिए मैं आपको ज़रा सा गुनगुना देता हूँ, क्योंकि पूरा तो बजाऊंगा नहीं दोस्तों, कॉपीराइट मार देगा।
मैया के नगरिया धनिया विंध्याचल नगरिया धनिया, छै बड़ी मना भावन सुन मोरे रनिया गे, लेके रे जइबो मैया के दुआरिया सुन मोरे धनिया गे, चली रे जई है मैया के नगरिया।
तो दोस्तों इस तरह से जो है सुन लीजिए आप। तो जैसे ही आगे पीछे जो हो रहा है इसको क्या करना है, वोकल साइंस इसको लिखा हुआ दोस्तों, यहाँ पे इसको सेलेक्ट करना और मिला लेना है। तो यहाँ से सबसे पहले पहले वाले नापन को आपको इसको मिलाना है।
लेके रे जइबो मैया के दुआरिया सुन मोरे धनिया गे, चली रे जई है मैया के नगरिया।
तो दोस्तों ये आगे पीछे होने का इसका एक रीज़न है, क्योंकि हमारे पास एक तो यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डर हो रहा है, दूसरा नंबर जो है यहाँ पे माइक से इफेक्ट कर रहा है यहाँ पे। तो आप इसको खोल के जो इसको बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया से मैच कर जाएगा। इसका बीट मैच कराने के लिए सबसे पहले जहाँ से इसका जो चालू लाइन हो रहा है इसको सेलेक्ट कर लेना है। आगे पीछे करेंगे तो इसमें मैच करा के ही आपको सेव करना है। तो चलिए यहाँ पे हम मैच हल्का फुल्का कोशिश करते हैं।
मैया के नगरिया धनिया विंध्याचल नगरिया धनिया, छै बड़ी मना भावन सुन मोरे रनिया गे, लेके रे जइबो मैया के दुआरिया सुन मोरे धनिया गे, चली रे जई है मैया के नगरिया।
तो ये बीट हमारा मैच हो चुका है, यहाँ पे आप सुनाई देता होगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिखाई देता होगा।
मैया के
तो इसको क्या करना है, सेव करने के लिए हमको ये ट्रैक एंड ट्रैक से सेटिंग करेंगे, वहाँ से इफेक्ट वाला इसमें लगाएंगे वोकल में। तो यहाँ पे हमको सिर्फ यहाँ से वोकल को उठा लेना है, यहाँ पे इसको बंद करके।
नगरिया धनिया विंध्याचल नगरिया धनिया छै बड़ी मना भावन सुन मोरे रनिया गे लेके रे जइबो मैया के दुआरिया।
इसको सिर्फ वोकल को यहाँ से लेना है। तो दोस्तों यहाँ से जो है आपको सेव करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद या इसको सेव करने के लिए जो आपको गाना को यहाँ पे आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से हमारा जो है ऑडियो क्रिएट होके यहाँ पे हमारे मेमोरी फाइल में रेडी हो जाएगा। तो यहाँ से फिर आपको जो भी सॉन्ग का आप इसमें वोकल को रिकॉर्ड किए हैं उसका नाम देना चाहते हैं, यहाँ पे नाम को एडिट करके आपको सेव वाले ऑप्शन यहाँ पे जो आपको रेड वाले बटन दिखता होगा दोस्तों, यहाँ से आपको सेव कर देना है। तो ये ये सेव हो जाएगा। तो दोस्तों मेरा वीडियो बहुत लंबा हो चुका है, तो अगले वीडियो में बताऊंगा किस तरह से इसको एंड ट्रैक पे ये जो हमारा वोकल रिकॉर्ड हो गया, आप इसको एंड ट्रैक पे किस तरह से इफेक्ट वगैरह इसमें लगाएंगे। तो वीडियो को अगर आपको ये दूसरा पार्ट चाहिए तो वीडियो के नीचे आप कमेंट जरूर करेंगे, मैं पूरा चीज़ आपको बिल्कुल मिक्सिंग करके मैं आपको बताऊंगा और एम पी थ्री स्टूडियो से भी बेस्ट मैं बना के आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।